हेलो फ्रेंड्स, Khao Pio की आज की वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं भिंडी रायता। भिंडी रायता बहुत टेस्टी लगता है। भिंडी रायते में दो तरह का स्वाद आता है, एक तो रायते का और दूसरा जब इसमें भिंडी ऐड हो जाती है तो जो भिंडी का अपना टेस्ट होता है वो टेस्ट जो निकल कर आता है उससे इस रायते की बात ही अलग हो जाती है। तो चलिए भिंडी रायता बनाना शुरू करते हैं, देख लेते हैं उसके लिए हमें क्या-क्या चाहिए। उसके लिए हमें चाहिए भिंडी, गरम मसाला, लाल मिर्च पाउडर, चाट मसाला, नमक, तेल, दही, काली मिर्च और रोस्टेड जीरा पाउडर। सबसे पहले हम अपना चॉपिंग बोर्ड लेते हैं और उस पर अपनी भिंडी को कट करते हैं। देखिए मैं इन भिंडियों को लंबा लंबा कट कर रही हूँ और पतला पतला, बिल्कुल आपने ऐसा ही पतला पतला और लंबा लंबा, जिससे इसकी स्लाइसें थोड़ी लंबी लंबी हो जाए और पतली पतली हो जाए। आपने ऐसी कट करनी है। आप चाहें तो अपनी मर्जी से जैसा कट करना चाहें वैसा कट कर सकते हैं। मैंने ऐसा कट किया है। हमारी भिंडी कटकर तैयार हो गई है। अब हम इसमें अपने मसाले ऐड करते हैं। सबसे पहले हम ऐड करते हैं इसमें लाल मिर्च, थोड़ा सा चाट मसाला, थोड़ा सा धनिया पाउडर, नमक स्वाद अनुसार, रोस्टेड जीरा पाउडर। अब हम अच्छी तरह से इसको मिक्स कर लेते हैं जिससे ये सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से लग जाएं। अब हम अपना फ्राई पैन लेते हैं और उसमें थोड़ा सा तेल डालते हैं। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हमने इसमें वो भिंडियां ऐड कर लेते हैं जिसमें हमने मसाला लगाया था। अब इसको अच्छी तरह से क्रिस्प होने तक इसको अच्छी तरह से बनाना है। हमारी भिंडी क्रिस्प हो गई है। अब हम इसको अपनी दही में मिला लेते हैं। मैंने आधी भिंडी को दही में मिला लिया है, आधी बचा ली है। अब इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए जो मसाला जो उसके अंदर गया है एकदम दही का उसने कलर चेंज कर दिया है। अब हम इसको सर्विंग बोल में डाल देते हैं। सर्विंग बोल में डालने के बाद जो हमने भिंडियां बचाई थी अब उन भिंडियों को ऊपर उस पर सजा देते हैं। अब इस पे थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर डाल लेते हैं, थोड़ा सा मिर्च पाउडर डाल लेते हैं, थोड़ा सा चाट मसाला और थोड़ा सा धनिया पाउडर। और अब इस पे काली मिर्च को क्रश कर देते हैं।
देखिए कितना अच्छा भिंडी रायता बनकर तैयार हुआ है। तो आप भी इसे अपने घर पर बनाइए। कैसा बना है मेरे साथ ये अनुभव अपने शेयर कीजिए। मेरे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। बेल आइकन को जरूर दबाएं जिससे मेरे आने वाले वीडियो सबसे पहले आपको मिले। हम ऐसे ही नए नए वीडियो लेकर आपसे मिलते रहेंगे। तब तक के लिए बाय।